सात। संज्ञा। पढ़िए और समझिए। महात्मा गांधी का जन्म पोरबंदर में हुआ था। वे सत्य और अहिंसा के पुजारी थे। उनके बदन पर लंगोटी और हाथ में एक डंडा रहता था। उन्होंने भारत की आज़ादी के लिए आजीवन संघर्ष किया। उन्हें बापू तथा राष्ट्रपिता के नाम से भी जाना जाता है। उपरोक्त अनुच्छेद में प्रयुक्त रंगीन शब्द किसी व्यक्ति, वस्तु, शहर, देश, भाव आदि के नाम हैं। व्याकरण में नामों को ही संज्ञा कहते हैं। जिन शब्दों से किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु, स्थान अथवा भाव आदि के नाम का बोध हो, उन्हें संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के भेद। संज्ञा के मुख्यतः तीन भेद होते हैं। एक, व्यक्तिवाचक संज्ञा। दो, जातिवाचक संज्ञा। तीन, भाववाचक संज्ञा। एक, व्यक्तिवाचक संज्ञा। किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु अथवा स्थान के नाम का बोध कराने वाले शब्दों को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे विशेष व्यक्ति, सूरदास, अभिषेक, सुमन, अनुपमा आदि। विशेष वस्तु, गीता, कुरान, बाइबिल, रामायण आदि। विशेष स्थान, मैसूर, गांधी चौक, सोनीपत, रामलीला ग्राउंड आदि। दो, जातिवाचक संज्ञा। किसी व्यक्ति, वस्तु, प्राणी अथवा स्थान की संपूर्ण जाति का बोध कराने वाले शब्दों को जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे व्यक्ति, माता, पिता, भाई, बहन, चपरासी, बच्चा आदि। वस्तु, मेज, घड़ी, पुस्तक, खिड़की, कंप्यूटर, कलम आदि। प्राणी, मछली, तोता, चिड़िया, हाथी, खरगोश, गिलहरी आदि। स्थान, बाजार, मंदिर, घर, सड़क, गली, पहाड़ आदि। तीन, भाववाचक संज्ञा। किसी व्यक्ति, वस्तु, प्राणी अथवा स्थान के गुण, दोष, भाव या अवस्था आदि का बोध कराने वाले शब्दों को भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे गुण, बड़प्पन, वीरता, दया, ईमानदारी, मिठास आदि। दोष, हिंसा, चोरी, बेईमानी, कायरता, नीचता आदि। अवस्था, बुढ़ापा, जवानी, बचपन, यौवन, शैशव आदि। यह भी जानो, भाववाचक संज्ञा को न तो देखा जा सकता है और न ही छुआ जा सकता है। इसे केवल अनुभव किया जा सकता है। अंग्रेजी व्याकरण से प्रेरित होकर कुछ विद्वान संज्ञा के दो भेद और मानते हैं। एक, द्रव्यवाचक संज्ञा। दो, समुदायवाचक संज्ञा।
एक, द्रव्यवाचक संज्ञा। जो शब्द किसी ऐसे धातु, द्रव्य अथवा पदार्थ का बोध कराते हैं, उन्हें द्रव्यवाचक या पदार्थवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे गेहूँ, सोना, चांदी, चावल, पानी, तेल, दूध आदि। दो, समुदायवाचक संज्ञा। जो शब्द किसी व्यक्ति, प्राणी अथवा वस्तु के समुदाय या समूह का बोध कराते हैं, उन्हें समुदायवाचक या समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे गुच्छा, झुंड, कक्षा, दल, सेना, भीड़, परिवार आदि। यह भी जानो, व्यक्तिवाचक संज्ञा का जातिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग। जब कोई व्यक्तिवाचक संज्ञा किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा समस्त जाति का बोध कराए, तब व्यक्तिवाचक संज्ञा को जातिवाचक संज्ञा की तरह प्रयोग किया जाता है। जैसे जयचंदों के कारण ही देश को गुलाम रहना पड़ा। वाक्य में जयचंद व्यक्तिवाचक संज्ञा है, परंतु यहाँ यह शब्द देशद्रोहियों का प्रतीक बन गया है, अतः यह जातिवाचक संज्ञा है। जातिवाचक संज्ञा का व्यक्तिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग। जब कोई जातिवाचक संज्ञा समस्त जाति का बोध न कराकर केवल किसी व्यक्ति विशेष का बोध कराए, तब जातिवाचक संज्ञा को व्यक्तिवाचक संज्ञा की तरह प्रयोग किया जाता है। जैसे पंडित जी भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। वाक्य में पंडित जी जातिवाचक संज्ञा है, परंतु यहाँ यह शब्द जाति सूचक न होकर व्यक्ति विशेष पंडित जवाहरलाल नेहरू के लिए प्रयुक्त हुआ है, अतः यह व्यक्तिवाचक संज्ञा है। भाववाचक संज्ञा बनाना। भाववाचक संज्ञाएँ पाँच प्रकार से बनाई जाती है। एक, जातिवाचक संज्ञा शब्दों से। दो, सर्वनाम शब्दों से। तीन, विशेषण शब्दों से। चार, क्रिया शब्दों से। पाँच, अव्यय शब्दों से। एक, जातिवाचक संज्ञा शब्दों से भाववाचक संज्ञाएँ बनाना। जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा। मित्र, मित्रता, शत्रु, शत्रुता, पंडित, पांडित्य, बंधु, बंधुत्व, हिंदू, हिंदुत्व, लड़का, लड़कपन, भाई, भाईचारा, विद्वान, विद्वता, तपस्वी, तप, गरीब, गरीबी, इंसान, इंसानियत, मनुष्य, मनुष्यता, पशु, पशुता, स्त्री, स्त्रीत्व, देव, देवत्व, साधु, साधुत्व, बच्चा, बचपन, गवाह, गवाही, पुरुष, पौरुष, पुरुषत्व, बूढ़ा, बुढ़ापा, ईमान, ईमानदारी, कवि, कवित्व।
दो, सर्वनाम शब्दों से भाववाचक संज्ञाएँ बनाना। सर्वनाम, भाववाचक संज्ञा, आप, आपा, अहम, अहंकार, मम, ममता, ममत्व, अपना, अपनापन, अपनत्व। तीन, विशेषण शब्दों से भाववाचक संज्ञाएँ बनाना। विशेषण, भाववाचक संज्ञा, लंबा, लंबाई, गहरा, गहराई, अच्छा, अच्छाई, नम्र, नम्रता, महान, महानता, वीर, वीरता, सफ़ेद, सफ़ेदी, भयानक, भय, लाल, लाली, चालाक, चालाकी, कंजूस, कंजूसी, शिष्ट, शिष्टता, कड़वा, कड़वाहट, अरुण, अरुणिमा, एकाकी, एकाकीपन, समृद्ध, समृद्धि, चतुर, चतुराई, ऊँचा, ऊंचाई, सुंदर, सुंदरता, दुर्जन, दुर्जनता, भूखा, भूखा, भूख, मीठा, मिठास, स्वस्थ, स्वास्थ्य, ठंडा, ठंडक, हरा, हरियाली, रोगी, रोग, व्यथित, व्यथा, ब्रह्मचारी, ब्रह्मचर्य, निपुण, निपुणता, कृतघ्न, कृतघ्नता, विस्तृत, विस्तार, हिंसक, हिंसा। चार, क्रिया शब्दों से भाववाचक संज्ञाएँ बनाना। क्रिया, भाववाचक संज्ञा, लिखना, लिखाई, चढ़ना, चढ़ाई, धोना, धुलाई, हंसना, हँसी, जीतना, जीत, चलना, चाल, हारना, हार, सुनना, सुनवाई, कमाना, कमाई, पढ़ना, पढ़ाई, बचना, बचाव, मुस्कराना, मुस्कुराहट, लेना देना, लेन देन, दौड़ना, दौड़। क्रिया, भाववाचक संज्ञा, चुनना, चुनाव, जागना, जागरण, पूजना, पूजा, गिरना, गिरावट, थकना, थकावट, बहना, बहाव, सींचना, सिंचाई, सजाना, सजावट। पाँच, अव्यय शब्दों से भाववाचक संज्ञाएँ बनाना। अव्यय, भाववाचक संज्ञा, शीघ्र, शीघ्रता, दूर, दूरी, शाबाश, शाबाशी, निकट, निकटता, जल्दी, जल्दबाजी, समीप, सामीप्य, धिक, धिक्कार, कम, कमी, वाह, वाहवाही, परस्पर, पारस्परिक। हमने सीखा किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु, स्थान अथवा भाव आदि के नाम का बोध कराने वाले शब्दों को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के मुख्यतः तीन भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा तथा भाववाचक संज्ञा।
कुछ विद्वान संज्ञा के दो भेद और मानते हैं, द्रव्यवाचक संज्ञा तथा समुदायवाचक संज्ञा। जिन शब्दों से किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु अथवा स्थान के नाम का बोध होता है, उन्हें व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जिन शब्दों से किसी व्यक्ति, वस्तु, प्राणी अथवा स्थान की संपूर्ण जाति का बोध होता है, उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जिन शब्दों से किसी व्यक्ति, वस्तु, प्राणी अथवा स्थान के भाव, गुण, दोष, दशा आदि का बोध होता है, उन्हें भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जिन शब्दों से किसी द्रव्य, धातु अथवा पदार्थ का बोध होता है, उन्हें द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जिन शब्दों से किसी व्यक्ति, प्राणी अथवा वस्तु के या समुदाय का बोध होता है, उन्हें समुदायवाचक संज्ञा कहते हैं।